Welcome to the class dear, how are you? Hope so you are fine and good. So देखिए, आज हम लोग यूनिट टू के बारे में डिस्कस करेंगे। यूनिट टू आपकी कौन सी है? गुणा तथा भाग की संकल्पना एवं संक्रियाएं। ठीक है, तो इसके अंतर्गत सबसे पहले हम लोग जानेंगे गुणा की संकल्पना, गुणा की संक्रिया, भाग की संकल्पना और भाग की संक्रिया। ये चार टॉपिक्स आज आपको पढ़ने हैं। उससे पहले आपको एक बात बता दें कि देखिए, हर एक जब मैं इकाई कंप्लीट करती हूँ तो उसके बाद में कुछ प्रश्न होते हैं, है ना। इन प्रश्नों को आपको सॉल्व करके टेलीग्राम पर भेजना होता है। इस क्लास का पीडीएफ मैं आपको रात्रि तक भेज देती हूँ, तो पीडीएफ डाउनलोड करके या फिर थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करके, यानी कि एक पेज का एसएस ले लीजिए भाई, नोट्स बनाने हैं आपको तो आप पीडीएफ से बना लीजिएगा, लेकिन क्लास के एंड में आप जो क्वेश्चंस हैं उनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। क्यों? क्योंकि उसके बाद में आप क्वेश्चन सॉल्व करके प्रॉपर एक रफ कॉपी या एक कॉपी बना लीजिए, यूट्यूब की कॉपी, उसमें नाम डाल दीजिए कि Manish Academy या कुछ भी जो आपका अच्छा लगे, और उसमें डेली इन प्रश्नों को करिए। इन प्रश्नों को करने में आपका बहुत लाभ होगा। देखिए, होता क्या है कि वन साइड मेहनत क्या ही रंग लाएगी, पता है आपको। मैं सिर्फ पढ़ाऊँ यहाँ पे बैठ के और कोई सब्जेक्ट्स हो तो काम चल जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने उसको पढ़ा, हम्म, समझ लिया, इट्स वेल एंड गुड। जब आपको उसकी पीडीएफ मिली तो आपने उससे एक बार और रिवीजन कर दिया, so it's very well and good. But जब बात आती है मैथ्स की, यानी गणित की, फिर आप बोलेंगे कि मैम हमें तो मैथ्स आती ही नहीं है, है ना। तो ये आप ना बोलें, इसलिए आपको एक काम करना होगा, पहले तो क्लास को पूरा एंड तक करना होगा, देखना होगा, उसके बाद में आपको जो क्वेश्चंस मिल रहे हैं उनको सॉल्व करना होगा, चाहे हो या आपसे चाहे ना हो, ठीक है। अगर आप ये करेंगे, मीन्स आपके अगर अपनी ड्यूटी करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, अगर आपको नहीं आएगा क्वेश्चन वो, तो मैं बैठी हूँ, मैं बताऊंगी आपको कि वो क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। लेकिन वो मैं तब बताऊंगी ना जब आप सॉल्व करेंगे। जैसे कल मैंने क्लास में बोला कि ये क्वेश्चन सब सॉल्व करेंगे और किसी ने सॉल्व नहीं किया, ठीक है। तो मैं ये नहीं चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप क्वेश्चन सॉल्व करें। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आपको link description box comment section में मिल जाएगा, ठीक, या आप सर्च कर सकते हैं Manish Academy, ठीक। इतनी सी बात समझ में आ गई। सो अब आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले गुणा की संकल्पना। देखिए होता क्या है, two plus two plus two plus two, यानी पांच बार जब दो को जोड़ा जाता है तो कितना आता है, दस। यानी कि दो का जोड़ पांच बार क्या हुआ, दो का जोड़ पांच बार क्या होगा, तो टू इंटू फाइव टेन। का का मतलब क्या होता है, गुणा, याद रखिएगा। इंग्लिश में ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई होता है और हिंदी में का का मतलब ही क्या होता है, गुणा, ठीक। फिर देखिए अब इसी तरह five plus five plus five कितना हो गया, पच्चीस, यानी पांच का जोड़, क्या बोलेंगे आप इसको, पांच का जोड़ कितने बार, तो देखो एक दो तीन चार पांच, पांच बार कितने होंगे, पच्चीस। अब इसी तरह जरा कमेंट सेक्शन में लिखो six plus six plus six, तो ये कितना हुआ बताओ, छह का जोड़ कितने बार है, एक दो तीन चार बार है कि नहीं है बोलो, और छह चौक चौबीस। इतनी सी बात समझ में आई? अब देखो, उपरोक्त उदाहरण से स्पष्ट है किसी संख्या का आपस में बार बार जोड़ ही गुणा बन जाता है। यानी कि अगर किसी संख्या को उसी संख्या से जोड़ रहे हैं तो वो आपस में क्या बन जाता है? जोड़ ही गुणा बन जाता है। या जोड़ने का संक्षिप्त रूप क्या है? अब आप देखो कितने इस इन्होंने अल्टीमेट लाइन लिखी है कि जोड़ने का संक्षिप्त रूप ही गुणा है। गुणा की क्रिया को पहाड़ों की सहायता से आसानी से किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है? तो आइए दिखाते हैं। देखिए, फोर इंटू वन फोर, उसके बाद में देखो फोर प्लस फोर का मतलब क्या हुआ? चार को दो बार गुणा करना है, है ना? चार कित, का कितने बार गुणा? दो बार, तो चार दूनी आठ। फिर देखो चार का तीन बार गुणा, चार तिरिक बारह, ठीक। अब देखो चार का चार बार गुणा यानी four into four, four four जा सिक्सटीन, चार का पांच बार गुणा, और ऐसे ही ये चलता चला जाएगा। और जब आप चार का दस बार जोड़ेंगे, है ना, सेम, तो क्या होगा? चार का दस बार गुणा यानी कि चालीस। तो यहाँ से आपकी क्या लाइन क्लियर हो गई कि, कि किसी संख्या का, किसी संख्या का आपस में बार बार जोड़ ही क्या बन रहा है आपका? तो गुणा बन रहा है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बोलो। अगर आ रही है तो इट्स वेल एंड गुड, लिखो फटाफट से। अब ये क्या है? चार का पहाड़ा, पहाड़ा बन गया आपका टेबल, जिसे आप कहते हैं, याद करते हैं ना, वैसे ही। अब देखो, अतः किसी संख्या का बार बार जोड़ ही गुणा होता है। बार बार जोड़ने को आसान बनाने का तरीका क्या है आपका? गुणा है। ये आप एकदम नोट में करके लाइन डाल लीजिए, है ना, यह इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक। अब उदाहरण को देखो, वेट फॉर अ मिनट। अब देखिए यहाँ पर आपको एक उदाहरण के रूप में क्या समझाया गया है। देखिए कि one ratio sixty two into seventy four को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग sixty two into seventy four को सॉल्व करेंगे। और देखो इसको कैसे किया है सॉल्व, एक छोटा सा एक एग्जाम्पल ले लो। मान लो ट्वेल्व को सॉल्व कर, चलो अच्छी चीज़ें समझ लो। देखो सबसे पहले क्या होता है, इकाई के अंक से आप पूरे को मल्टीप्लाई करते हैं, यानी फोर टू ज़ा एट, एट लिख दिया, ठीक। फिर फोर सिक्स ज़ा बताओ ट्वेंटी फोर होता है, ट्वेंटी फोर लिख दिया। फिर यहाँ पे प्लस का साइन वो, वो अपने आप में क्या होता है, होता ही है, मतलब उसको आपको लिखना हो या ना लिखना हो लेकिन वो जोड़ा ही जाएगा, ठीक। अब दहाई के अंक यानी सात है ना दहाई पे, तो सात से जरा दो का गुणा किया तो कितना आया बताओ, बोलो, सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, ठीक। अब उसके बाद सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, देखो ये यहाँ पे एक जीरो लगाते हैं। अब देखो सेवन टू ज़ा फोर्टीन होता है तो फोर्टीन का फोर कैरी कितना चढ़ गया यानी एक, और सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू और forty two plus one forty three हो गया। अब जरा इसको जोड़ दिया इन्होंने, देखो आठ चार चार आठ तीन दो पाँच और चार। अगर आपको नहीं समझ में आता तो आप इसको ऐसे लिख दो, seven sixty two into seventy four, four two ज़ा एट, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर लिख दिए। अब यहाँ पे एक क्रॉस का निशान लगाया जाता है हमेशा। जब इसके बाद आएँगे तो दो क्रॉस लगेंगे, फिर उसके बाद आएगा तो तीन क्रॉस लगेंगे, ऐसे ही ये क्रॉस लगते चले जाएँगे। जैसे मान लो मान लो आपको मल्टीप्लाई करना है थ्री इंटू वन, ऐसे करना है, देखो three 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 into two two one one का, ठीक। तो अब कैसे करोगे, देखो वन थ्री जा थ्री, फिर वन थ्री जा थ्री, फिर वन थ्री जा थ्री इंटू टू थ्री जा सिक्स, फिर इस वाले टू का मल्टीप्लाई करो टू थ्री जा सिक्स, फिर इस वाले टू वाले का मल्टीप्लाई करो थ्री जा टू थ्री जा सिक्स। अभी देखो एक क्रॉस लगाया, अब हम लोग फिर से टू, अब हम देखो यहाँ पे ऐसे समझो, फिर से समझो, एक कोई अच्छी डिजिट लो, थ्री टू वन का मल्टीप्लाई करना है आपको, वन जीरो जीरो तो नहीं लो, अभी मान लो वन एट वन एट, बताओ क्या ले लें, टू ले लेते हैं, ठीक। अब देखो सबसे पहले टू को उठाएँगे, इस वाले टू को उठाएँगे और सबसे मल्टीप्लाई करेंगे। कहाँ से शुरू करते हैं हमेशा, इकाई से, यानी यूनिट से शुरू करते हैं, ठीक है। देखो टू वन जा बोलो टू, फिर टू टू जा फोर, फिर टू थ्री जा सिक्स। इतनी बात समझ में। अब एक क्रॉस लगाएँगे, अब एट को मल्टीप्लाई करो जरा, तो एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन का सिक्स लिखेंगे, कैरी कितना चला गया वन, फिर एट थ्री जा क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव। इतनी बात समझ में। अब दो क्रॉस लगाओगे, कितने, दो, क्योंकि एक लग चुका है। ऐसे ही अगर सोचो बड़ा मल्टीप्लाई होगा तो फिर तीन क्रॉस लगा के शुरू करोगे, उसके बाद फिर चार क्रॉस लगा के शुरू करोगे। अब जब वन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या आ जाएगा वन टू और थ्री। अब जरा इसको क्या करोगे, अपने आप में सबको ऐड कर दोगे, आंसर आ जाएगा टू आ जाएगा। फिर यहाँ पे ऐड करोगे तो आठ चार बारह, बारह का दो, एक कैरी आ जाएगा तो छः छः बारह तेरह एक चौदह, चौदह के चार, एक कैरी आ जाएगा पाँच छः सात एक आठ और तीन दो पाँच, यानी five eight four two two आपका आंसर आ जाएगा। इतनी सी बात समझ में आ गई होगी होप सो। अब देखो इसीलिए इन्होंने अब क्या गुणा दिया आपको, six seven five into sixty seven. अब जरा इसको अपने स्टाइल से कर लो, सेवन का सबसे पहले किससे जाएगा, देखो फाइव से जाएगा ना, तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव का फाइव कैरी लगा थ्री, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन और थ्री कितना हो जाएगा बोलो, forty nine one fifty, fifty two हो जाएगा ना, टू कैरी लगा फाइव, सेवन सिक्स जा कितना हो जाएगा फोर्टी टू, फोर्टी टू और फाइव कितना हो जाएगा फोर्टी सेवन। एक क्रॉस लगाएँगे, अब किसको लेंगे हम लोग, जो डिजिट टेंस यूनिट प्लेस पे है, यानी कि सिक्स को, सिक्स का फिर से करेंगे फाइव से तो क्या हो जाएगा सिक्स फाइव से थर्टी, थर्टी का जीरो, कैरी कितना लग गया थ्री। अब देखो सिक्स सेवन का कितना होता है, अब इससे करोगे ना सिक्स सेवन का फोर्टी टू होता है, forty two, forty two plus three कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव, कैरी कितना चला गया फोर, सिक्स सिक्स कितना होता है थर्टी सिक्स और फोर फोर्टी हो गया। अब जरा इसको ऐड कर लो तो देखो फाइव टू सेवन और फाइव कितना हो जाएगा बोलो? टू यानी सात पाँच बारह होगा ना, बारह का पाँच एक कैरी हो गया, ठीक, चार एक पाँच और चार। अब देखो पैंतालीस हजार दो सौ पच्चीस यहाँ पे भी आया, पैंतालीस हजार दो सौ पच्चीस इनका भी आया जोड़ने पे। तो ये आपके ऊपर है कि आप किस प्रकार से गुणा कर रहे हैं। इतनी सी बात आपको समझ में आ गई होगी। तीन अंक वाले गुणा में वही उसी तरह सारा करना है जैसे हमने आपको एक और दो वाला गुणा सिखाया। अतः उपरोक्त से स्पष्ट है, क्या स्पष्ट है कि इकाई का गुणा करने पर प्राप्त गुणनफल को इकाई के स्तंभ से और दहाई का गुणा करने के प्राप्त गुणनफल के दहाई और स्तंभ में लिखना शुरू करते हैं। दहाई के गुणनफल में इकाई के स्थान पर जीरो लिखते हैं। जैसे इन्होंने लिखा तो इनके स्थान पर क्या लिख दिया था, जीरो लिख दिया था ना। यानी कि जब आपने यूनिट से अब देखो इसमें इसमें इन्होंने बताया, देखो समझाते हैं आपको। जब आपने फाइव से गुणा किया तो क्या आया बताओ। देखो जब आपने फाइव से इसको गुणा किया तो आपने एज इट इज लिखा, फिर जब थ्री से गुणा किया तो एक बार आपने यूनिट प्लेस पे क्या लिखा, जीरो लिखा। अब ये थ्री क्या है आपका, टेंथ प्लेस पे है, तो थ्री का जब आप ऊपर गुणा करेंगे तो क्या कितना जीरो लगाएंगे यहाँ पे, दो जीरो, यानी यूनिट प्लेस पे भी जीरो लिखेंगे और टेंथ प्लेस पे भी। इतनी सी बात समझ में आई कि नहीं आई बोलो। हम लोग जैसे वहां पे क्रॉस वाला यूज कर रहे थे, दो क्रॉस फिर एक दो तीन क्रॉस लगाएंगे, बस वैसे ही यहाँ पे एक जीरो लगाएंगे यूनिट प्लेस पे, फिर जब टेंस की बात आ जाएगी तो जो दो जीरो लगाएंगे, ठीक। इतनी सी बात समझ में आई। आखिरी में तीन गुणनफलों का योग कर देते हैं, ठीक। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट में क्या बताया, इसे भी जाने, इसे क्या जानना है, आइए देखते हैं। अब देखिए कुछ फैक्टफुल बातें हैं, इन्हें आप अपने जहन में बैठा लीजिएगा। क्या कि देखो चाहे दो तिया आप बोलें कितना होता है, छः होता है, और चाहे आप तीन दूनी बोलें तो कितना होगा, छः होगा, ठीक है। जैसे सेम आप चाहे फोर टूजा बोलें तब कितना होगा, एट होगा, और चाहे आप टू फोरजा बोलें तो एट होगा। तो पहले पॉइंट में इन्होंने यही बात कही है कि दो संख्याओं के गुणा के संख्याओं को का क्रम बदलने पर गुणनफल नहीं बदलता है, ठीक। यानी x इंटू वाई करोगे तो एक्स वाई आएगा और y इंटू एक्स करोगे तब भी एक्स वाई आएगा, यानी कि चेंज नहीं होता है, सब वैल्यू सेम रहती है। अब देखो किसी भी संख्या को एक से गुणा करने पर सदैव वो संख्या प्राप्त होती है, यानी कि आप किसी भी डिजिट को यदि वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, चाहे दुनिया की कोई भी डिजिट हो, तो आंसर हमेशा क्या आएगा, उतना ही आएगा। कितना आएगा, जितने से आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं। चाहे आप ले लीजिए three two one five six seven eight nine double zero, अब इसका मल्टीप्लाई आपको वन से करना है तो घबराओ नहीं, क्यों, क्योंकि रिप्लाई में आपका आंसर सेम आएगा। ओके, बात समझ में आ गई। नेक्स्ट थिंग कि कभी भी शून्य से गुणन करेंगे अगर किसी भी वैल्यू का तो वो हमेशा क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो जब जो कंपटीशन वाले पेपर होते हैं उसमें पता है कैसे पूछेंगे, बहुत बड़ा बना के पूछेंगे ऐसे कि eleven into five plus six है ना, divided by divided by three into थ्री इंटू फोर है ना, और ऐसे करके plus one eleven by five, और उसके बाद में यहाँ लिख देंगे इलेवन बाई फाइव नहीं मानो यहाँ पे भी, है ना, केवल इलेवन, ठीक। उसके बाद में लिख देंगे इंटू ज़ीरो। अब पूछेंगे बताओ इसका आंसर क्या होगा। अब बच्चा तो क्या करता है, बोर्ड मास पढ़े होता है तो सबसे पहले देखता है अरे वह क्वेश्चन तो ईजी आ गया। वो क्या करता है, ब्रैकेट देखता है, इतनी जल्दबाजी में वो ये वाला जीरो देखता ही नहीं है। जब थोड़ा सॉल्व कर लेता है क्वेश्चन फिर देखता है अरे इंटू जीरो था, मतलब आंसर क्या आएगा इसका, शून्य ही आएगा। चाहे जितना बड़ा क्वेश्चन दिया हो आपका, अगर मल्टीप्लाई में कहीं पे शून्य है तो इसका मतलब उसका आंसर आंख बंद करके आप शून्य लगा करके आएंगे, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई। फिर किसी संख्या में सौ, दो सौ या तीन सौ या नौ सौ का गुणा करने पर दी गई संख्या में क्रमशः एक, दो, तीन, नौ से गुणा करने पर गुणनफल के दाहिनी ओर दो शून्य लिख देते हैं। जैसे क्या होता है देखो, जैसे इन क्या हुआ, इकतीस को इन्होंने सौ से मल्टीप्लाई किया तो पीछे डबल जीरो आप अपने आप ही लगा दो, एक से केवल इकतीस का मल्टीप्लाई करो। जैसे तैतालीस गुणे तीन सौ लिखा है तो डबल जीरो आप अपने आप ही लगा दो, तीन का केवल मल्टीप्लाई करो तैतालीस से, नौ सौ में डबल जीरो आप पहले ही लगा दो, मतलब जितने जीरो हों, यही क्वेश्चन में आप हजार का ले लो, आप यानी कि पाँच लाख का ले लो, चाहे चलो ले लो, देखो पाँच लाख है, पाँच लाख का मल्टीप्लाई किसी ने कह दिया बीस से करो, तो सबसे पहले ये जितने जीरो हैं ये लिख दो, एक दो तीन चार पाँच, और एक जीरो ये बीस वाला ये भी लिख दो, और पाँच दूना कितना होता है दस, आपका आंसर आ गया, ठीक। बात समझ में आ गई होगी होप सो। अब देखिए भाग की संकल्पना क्या है, भाग की संकल्पना करते हैं। और अभी आपने क्या पढ़ा, मैथ्स में मल्टीप्लाई का पढ़ा है पूरा सीन, ठीक। अब क्या पढ़ेंगे हम लोग, तो डिवाइड का पढ़ेंगे। डिवाइड वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो बहुत आराम से पढ़िएगा क्योंकि इसमें डिविडेंड डिविजर सब कुछ होता है, ठीक। तो देखिए अगर आपको समझ में आ रहा है ना तो एक बार सेशन को फटाफट से लाइक कर दो, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर नए हो। डेली आपकी मैथ्स की क्लास यहाँ पर नौ बजे चलती है, शाम को आपकी एक क्लास यहाँ पे सीडीपी की होती है, यानी पेपर वन और टू की क्लास ये पैरेलल में कुछ चल रही है, और पेपर फोर की क्लास मैथ्स की आपकी मैं ये डेली ले रही हूँ, ठीक है। बाल विकास की क्लास और अभी क्या होता है लर्निंग वाली जो आपकी क्लास है ना, लर्निंग वाली जो यूनिट है उसकी भी क्लासेस चल रही हैं, तो रोज क्लासेस करा करिए आपको, क्योंकि डीएलएड में मार्क्स अच्छे लाने हैं ना, ठीक। और आपको अगर चैनल में हेल्प मिल रही है चैनल के थ्रू तो ये आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करना नहीं भूलिएगा। ये आप मान के चलिए किसी भी यूट्यूबर की आप क्लास देख रहे हैं, आपको कुछ ऐसा लग रहा है कि नहीं वाह यहाँ से तो मेरे को फ़ायदा हो रहा है, मुझे अच्छा लग रहा है, मैं कुछ सीख पा रहा हूँ या पा रही हूँ, तो वहाँ पर कमेंट्स ज़रूर किया करिए। वहाँ पर कमेंट्स करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इससे क्या होता है, जो आपके टीचर होते हैं सर या मैम या कहीं पे भी जहाँ आप कमेंट करें, चाहे वो कुकिंग का चैनल हो चाहे जहाँ भी हो, तो उनको भी मोटिवेशन मिलता है। यानी कि एक टीचर्स के लिए मोटिवेशन कौन है, तो आप सब ही हैं। एक यानी कि एक यूट्यूबर्स के लिए मोटिवेशन क्या है, तो व्यूवर्स हैं। क्या है, व्यूवर्स। तो हमेशा याद रखिएगा आप लोगों की बहुत बड़ा रोल है। यहाँ आपकी क्लास हो रही है तो इसमें भी आपका ही रोल है। जब आप वो वाले टॉपिक्स पढ़ेंगे तो उसमें बताया जाएगा बाल केंद्रित शिक्षा में कि बालक ही जो है शिक्षक, बालक से ही मान के चलिए आप शिक्षक, शिक्षा, पाठ्यचर्या सब कुछ है, है ना। तो इन बातों का विशेष ध्यान रखिएगा। आइए शुरू करते हैं भाग की संकल्पना।
Wait for a minute, okay now ready. कि राम और श्याम की माँ ने उन्हें टॉफियाँ खरीदने के लिए कुछ पैसे दिए, ठीक भाई। मान लीजिए आप हैं और आपकी बहन या आपका कोई भाई है, ठीक, और आपकी मम्मी ने आपको क्या किया, कुछ पैसे दिए, उन्होंने दस टॉफियाँ खरीदनी, कितनी, दस। टॉफियों को बराबर बांटने के लिए दोनों ने एक ढंग ढूंढा। पहली बार दोनों ने एक एक टॉफी लिया, मतलब दस टॉफी का ढेर ऐसे लगा दिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, ठीक, बन गई, दस टॉफी हो गई। ये हो गए राम और ये हो गए श्याम, हो गए। अब इन्होंने एक ढंग ढूंढा कि यार इनको बराबर कैसे बांटा जाए। तो पहले इन्होंने एक टॉफी खुद ले ली, फिर एक टॉफी इन्होंने भी ले ली, ठीक। एक बार उन्होंने एक एक टॉफी ले ली, दूसरी बार इन्होंने क्या किया, क्या किया, तो इस बार अब इस प्रकार क्या हो गया कि दो टॉफियां बट गई, यानी अब कितनी बची होंगी, तो इसमें आठ बची। अब इन्होंने सोचा चलो एक एक फिर ले लें, फिर एक इन्होंने ले ली ये वाली, एक इन्होंने ले ली, ले ली। अब आठ में से फिर दो और कम हो गई, यानी अब कितनी बची, छह। फिर सोचा इन्होंने चलो अब एक एक और ले लें, एक राम ने ले लिया, एक श्याम ने ले लिया। अब कितनी बची, आठ में से दो फिर चले गए तो छह बची, बची नहीं, अब कितनी बचेंगी, तो चार बचेंगे, क्यों, क्योंकि छह में से दो चले गए। अब इन्होंने देखा चार टॉफी और बच रही हैं, तो फिर इन्होंने एक ले लिया राम ने और एक ले लिया श्याम ने। अब इन्होंने देखा कि केवल दो ही टॉफियां बच रही हैं, है ना। तो ये पांचवी बार इन्होंने अंत में क्या किया, एक टॉफी इन्होंने ले लिया, एक टॉफी इन्होंने ले लिया, यानी टू माइनस टू कितना होगा, शून्य, यानी अब एक और टॉफी नहीं बची। तो पांच बार बांटने के पश्चात दोनों को पांच पांच टॉफियां मिली। कितनी मिली, पांच पांच टॉफियां मिली तथा एक भी टॉफी नहीं बची, यानी और टॉफी भी एक भी नहीं बची, क्योंकि पूरी पूरी टॉफी खत्म हो गई, बराबर बराबर बट गई कि नहीं बट गई। इस क्रिया में हम क्या देखते हैं कि दस में दो पांच बार सम्मिलित है, क्या कि दस में दो पांच बार सम्मिलित है, कि यानी कि किसी वस्तु को बराबर भागों में बांटना ही, किसी वस्तु को बराबर भागों में बांटना ही क्या है, भाग है। निष्कर्ष क्या निकला कि किसी संख्या से एक ही संख्या को बार बार घटाने की क्रिया भाग बन जाती। वहां पर क्या निष्कर्ष निकला था कि किसी संख्या को बार, सेम संख्या को बार बार जोड़ने पर ही उसका क्या होता है, गुणनफल होता है। यहाँ पर क्या निकला है निष्कर्ष, नोट कर लीजिएगा ये बात कि किसी संख्या को एक ही संख्या से बार बार घटाने पर क्या बन क्रिया हो जाती, तो वो भाग बन जाती है। क्यों, देखो यहाँ पे बार बार किससे घटा रहे थे आप, दो से ही घटा रहे थे ना, two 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 two, तो ये क्या बन गया, डिवाइड बन गया कि नहीं बन गया। अब देखो भाग की संक्रिया क्या इन्होंने उदाहरण में इसको कैसे लिखा, तो दस टॉफी लाए, उसको जब बराबर भागों में बांटना था तो ten divided by two is equal to कितना हुआ, फाइव। अब अगर इसको नहीं समझ में आ रहा तो ऐसे लिखो, दस टॉफियां लाए, टू से डिवाइड किया तो टू में कितने टाइम टेबल्स पढ़ोगे कि टेन आ जाएगा तो टू फाइव जा टेन, ये पूरा पूरा कट गया, यहाँ माइनस होता है, ठीक, बात समझ में आ गई। अब देखो, कृपया ध्यान दें, अमन चमन एवं सुमन को दशहरा का मेला देखने के लिए पिताजी ने उन्नीस रुपए दिए तथा कहा, इस बार देखना बहुत अच्छे से, इस बार कहा कि इन रुपयों को आपस में बराबर बांटने के बाद जितने रुपए बचते हैं उसको बहन सुमन को दे देना, प्रत्येक को कितने रुपए मिलेंगे। अच्छा भैया, जैसे मान लो A B C, A B C मान लो आप लोग तीन भाई बहन हैं, मान लो ये सी क्या है आपकी छुटकी है, छुटकी मतलब आपकी सिस्सो सिस्टर, और ए और बी क्या है आप भाई भाई हैं। वैसे भी बेटियां ज़्यादा प्यारी होती हैं, बताओ होती हैं कि नहीं होती हैं। तो पापा ने बोला ये बेटा नाइनटीन रुपीज़ है, पहले तो आपको इनको आपस में बांटना है, सेम आपस में बांटना है तो मतलब बराबर बराबर बांट लेना, एक को भी उतने ही रुपए देना जितने बी ले और उतने ही रुपए सी के यानी छुटकी को भी देना। उसके बाद यदि रुपए बचते हैं, बचते हैं तो आप किसको देंगे, वो छुटकी को दे देंगे। किसको दे देंगे, छुटकी को दे देंगे। तो अब ये लोग कितने लोग थे, वन टू थ्री, तो अब ये लोग किससे डिवाइड करेंगे, थ्री को डिवाइड, यानी कि उन्नीस रुपए है तो थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री सिक्स ज़ा एट्टीन, यानी कि अब ए वाला कितने रुपए ले लेगा, छः, यहाँ पे क्या बचेगा, एक बचेगा ना। बी वाला कितने रुपए ले लेगा, सिक्स, छुटकी को कितने रुपए मिलेंगे, पहले तो सिक्स मिलेंगे और फिर पापा ने क्या कहा था कि जितने बच जाएं उतने भी छुटकी को ही देना है, तो यानी कि ये एक रुपए बच रहा है ना, तो एक रुपए भी छुटकी को मिल जाएगा। कितने हो जाएंगे ये सात। अब जरा देखो क्या पूरे रुपए बट गए, छः छः बारह, बारह सात उन्नीस, ठीक बट गए ना पूरे रुपए बराबर बराबर। अब इसी को इन्होंने देखो उसको डिस्क्राइब करके पूरा समझा दिया, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट देखो क्या कहा, इसे भी समझना है आपको कि शून्य के अतिरिक्त किसी भी संख्या से शून्य में भाग देने पर भागफल सदैव शून्य ही प्राप्त होता है। जैसे जीरो को जब आप फाइव से डिवाइड करोगे तो हमेशा क्या मिलेगा, शून्य। अब ये नहीं कहना कि मैम शून्य बटे शून्य, देखो शून्य के अतिरिक्त किसी भी संख्या से शून्य में भाग देने पर भागफल क्या मिलेगा, सदैव शून्य। देखो फाइव को जब आप जीरो से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, फाइव का टेबल कितने टाइम पढ़ोगे जीरो आ जाए, तो फाइव जीरो टाइम पढ़ोगे तो जीरो आ जाएगा। बात समझ में आ रही? तो याद रखना हमेशा ये ऊपर वाला क्या होता है, न्यूमरेटर। अगर ऊपर न्यूमरेटर में आपका जीरो है तो आंसर ऑलवेज नीचे चाहे कोई भी डिजिट हो, चाहे एक्स वाई जेड कोई भी डिजिट हो, आंसर ऑलवेज आपका क्या आएगा, जीरो आएगा। जैसे शून्य से मल्टीप्लाई करने पे हमेशा शून्य आता है, वैसे ही किसी भी संख्या को अगर आप भाग दे रहे हैं तो वो क्या आएगा, क्या आएगा बोलो, शून्य ही आएगा। सेम ऐसे किसी संख्या में एक से भाग देने पर भागफल वही प्राप्त होता है। यानी कि जब आप एक से पच्चीस को भाग देंगे तो वन पहले वन का पढ़ेंगे किससे, तो टू ज़ा टू, ये कट गया, यानी माइनस हो गया तो यहाँ पे ज़ीरो आ गया। फिर फाइव को उतारेंगे नीचे तो वन फाइव जा फाइव तो भागफल ये होता है ना, ये भागफल आपको कितना प्राप्त हुआ? पच्चीस। तो याद रखिएगा हमेशा क्या कि किसी संख्या में एक से भाग देने पर भागफल वही संख्या होती है। फिर देखो शून्य उत्तर यानी शून्य के अलावा किसी संख्या में उसी संख्या से भाग देने पर भागफल एक प्राप्त होता है। किसके अलावा? शून्य के अलावा। अब ऐसा नहीं कि शून्य को आप शून्य से भागफल दे दोगे तो शून्य प्राप्त होगा, है ना, यहाँ पे तो शून्य ही प्राप्त होगा, तो इसकी तो बात छोड़ दो। क्यों? क्योंकि ये तो पहले वाले में आ जाएगा ना। यहाँ पे कहा गया कि एक्स वाई जेड कोई भी डिजिट हो, यानी कि मान लो one four one two one हो, फिर आप उसको one four one two one से डिवाइड करेंगे तो ये वन टाइम्स में ही जाएगा। तो यानी कि किसी भी संख्या को जब उसी संख्या से भाग दिया जाता है तो उत्तर में आपको जीवन में गांठ बाँध लो क्या मिलेगा? एक मिलेगा। अब देखो तीन या अधिक अंकों की संख्या में सौ से भाग देने पर इकाई और दहाई के अंकों से बनी संख्या शेष फल रहती है, जबकि बचे हुए अंकों से बनी संख्या भागफल होती है। जैसे पंद्रह सौ पैंसठ में सौ से भाग करने पर भागफल क्या आएगा? पंद्रह, और शेषफल क्या होगा? पैंसठ होगा। जैसे देखो सौ से आपको भाग देना है किसको? पंद्रह सौ पैंसठ को। तो सौ, अब क्या बताया था इन्होंने कि तीन या तीन से अधिक अंकों की संख्या सौ से भाग देने पर इकाई और दहाई के अंकों से बनी संख्या शेषफल रहती है, यानी कि रिमाइंडर रहता है, जबकि बचे हुए अंकों से बनी संख्या भागफल होती है। तो बचे हुए कौन है? ये पंद्रह है ना, सौ गुणे पंद्रह कितना हो जाएगा? पंद्रह सौ हो जाएगा, और बचेगा कितना? पैंसठ हो जाएगा। अब देखो भागफल पैंसठ बचा कि नहीं बचा? यही डिजिट्स तो बची। और उसके बाद में ये क्या हो गया आपका बताओ? देखो सॉरी, शेषफल आपका कितना बचा? पैंसठ तो बचा ही बचा ना, वही बात जो कही गई थी। और भागफल आपका कितना हुआ? पंद्रह। बात समझ में आ गई? नहीं आई तो बताओ फिर से बताएँ। अब सेम ऐसे ही कि चार या चार से अधिक अंकों की संख्या यानी हजार से भाग देने पर इकाई, दहाई और सैकड़े के अंकों से बनी संख्या शेष रहती है, जबकि बचे हुए अंकों से बनी संख्या भागफल होती है। जैसे तीन हजार चार सौ तेईस में हजार से भाग देने पर भागफल तीन और शेषफल कितना होगा? चार सौ तेईस होगा। इतनी बात समझ में आई। अब क्रियाकलाप में बात आ जाती है कि अधोलिखित प्रश्न को कि दो प्रक्षियों से अलग अलग हल कराएँ, यानी कि एक से आप कहें कुछ और कर, इसको करो और इसको करो। पहला 245 का गुणनफल करना है आपको 105 से, ये नहीं कि कैलकुलेटर से करके सीधे आंसर लिख दिया। हाँ, क्वेश्चन नंबर वन डालिए, उसको सॉल्व करिए पूरा प्रॉपर। 61 को थ्री से भाग दीजिए और भागफल प्राप्त करिए। ठीक, तो जब ऐसा प्रशिक्षु करेंगे, ये उदाहरण के रूप में दिया गया है, तो तीन हजार छह सौ पचहत्तर प्राप्त हुआ और यहाँ पे भागफल में आपको दो प्राप्त हुआ। फिर द्वितीय प्रशिक्षु द्वारा हल किया गया तो उसको क्या प्राप्त हुआ? देखो पच्चीस हजार सात सौ पच्चीस प्राप्त हुआ और भागफल यहाँ पे बीस प्राप्त हुआ। अब इसने कैसे किया और इसने कैसे किया, आइए जानते हैं।
देखो, उपरोक्त हल से निष्कर्ष निकलता है कि प्रथम प्रशिक्षु द्वारा किया गया गलत व त्रुटिपूर्ण है, जबकि द्वितीय प्रशिक्षु द्वारा सही है। हल तर्क संगत है और सही है, शिक्षक और प्रशिक्षु तर्क करें कि ऐसा क्यों। देखो यहाँ पे क्या हुआ, जब इसने मल्टीप्लाई किया तो फाइव से शुरू किया, देखो फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव का फाइव कैरी टू दिया, फिर फाइव फोर से ट्वेंटी का टू, ठीक कैरी टू दिया, फिर फाइव टू से टेन और ट्वेल्व लिख दिया, ठीक। जब जीरो से किया तो यहाँ पे जीरो की लाइन नहीं लिखी, और उसके बाद में तब जब दहाई से करना था यानी वन से करना था तो यहाँ पर कितने जीरो आने चाहिए थे, दो जीरो आने चाहिए थे, तो ये तो ऐसे ही गलत हो गया। अब जब थ्री को सिक्सटी वन से करना था तो थ्री टू ज़ा सिक्स किया इन्होंने, और उसके बाद में जब ये माइनस किया तो ये जीरो आ गया, ठीक, और उसके बाद में वन इन्होंने नोट किया, तो और इसमें इन्होंने कैसे किया कि थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ठीक सिक्स में से सिक्स गया जीरो बचा वन। उसके बाद में क्या हुआ, भागफल इन्होंने क्या बताया बीस। अब देखो जरा फिर क्या कहा इन्होंने कि उन्नीस गुणे उन्नीस बराबर अट्ठारह प्लस एक क्या होगा, उन्नीस ही होगा, यानी three into six plus one क्या होगा, नाइनटीन। अतः उन्नीस में तीन छह बार सम्मिलित है और तथा शेष है एक है। यानी ये तो हम आपको भी अमन और चमन वाला बता रहे थे, ये वही बात बोली गई है यहाँ पे, ठीक। अब देखो मूल्यांकन करना है आपको, ये है आपके कुछ क्वेश्चंस। क्या क्वेश्चंस है कि इसमें आपको गुणनफल ज्ञात करना है तो डायरेक्टली हो जाएंगे, कैसे हो जाएंगे साफ साफ पता चल रहा है। आपने क्या देखा कि यहाँ पे जीरो है तो इसका आंसर जीरो हो जाएगा। आपने यहाँ पर क्या देखा, दो शून्य लगे हैं और वन को थर्टी टू से करेंगे और एक को जब उससे करते तो वही डिजिट यानी बत्तीस हो जाएगा। फिर ट्वेंटी फाइव को आपको फोर से करना और इसको आपको पूरे पूरे question as it is solve करने। कुछ तो ऐसे ही हो जाएंगे जिनमें आपको कुछ दिखाना ही नहीं। ये क्वेश्चन आपको सब एज it is solve करने हैं और अगर ना आए तो आप हमसे पूछिएगा। यदि भाजक चार सौ तिरासी है, भागफल चार सौ तीन और शेष पचास है तो भाज्य क्या होगा। जैसे ये क्वेश्चन होते हैं ना, मान लो एक्स ये है, वाई ये है और जेड ये है, तो बताओ कि यहाँ पे पी की वैल्यू यानी रिमाइंडर की वैल्यू क्या होगी। अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं, एक बार आप लोग सब ये क्वेश्चन ट्राई करिएगा। जिनको जो क्वेश्चन ना आए वो क्वेश्चन नंबर लिख दीजिएगा कि मैम एट नहीं आया, मैम नाइन नहीं आया। ये आपको सब टेलीग्राम पे लिखना होगा, एक साथ सब लोग भेज दीजिएगा। रात्रि नौ बजे ये आपका निर्धारित समय, नहीं रात्रि दस बजे ये आपका निर्धारित समय है। दस बजे तक रात्रि में आप लोग सॉल्व करके भेज दीजिएगा, पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगी। हम्म। अब जरा बात कर लेते हैं थोड़ी सी कि ये आपके कुछ सोशल हैंडल्स हैं जिनसे आप जुड़ सकते हैं। ट्विटर, अगर आप ट्विटर चलाते हैं तो हम एट द रेट मनीष साहर से, इंस्टाग्राम से चलाते हैं तो आप इस पे, और फेसबुक चलाते हैं तो इस नाम से आप सर्च कर सकते हैं। और टेलीग्राम से तो जुड़ना ही जुड़ना है, क्यों? क्योंकि आपको वहाँ पे पीडीएफ मिलेगी जिससे आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। क्यों? क्योंकि वन साइडेड मेहनत नहीं की जाती है बच्चों। बात समझ में आ गई? अगर आपका अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा तभी मैं रेगुलर क्लासेस लूँगी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा कि आपको अगर क्लासेस अच्छी लग रही हैं तो मैं इनको कंटिन्यू रखूँ। और टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के बाद में थोड़ी मेहनत आप भी करिए, क्वेश्चंस ज़रूर सॉल्व करिए, तभी आपको मैथ्स आएगी, वरना बाद में नहीं कहिएगा कि मैम मैथ्स नहीं आती। ठीक, सो ये थी एक छोटी सी जानकारी।
और बाकी कैसी लगी आपको क्लास ज़रूर बताइएगा। और हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। टिल then take care, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास के माध्यम से। धन्यवाद।